शैवं पुराणमिदमात्मविदां वरिष्ठं सेव्यं सदा परमवस्तु सता समर्च्यं तापत्रयाभिशमनं सुखदं सदैव प्राणप्रियं विधिहर्षमुखामराणाम्। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने रविवार के कार्यक्रम में। lagnesh लग्न में बैठें तो कैसा परिणाम होता है, lagnesh धन भाव में बैठेंगे कोई भी ग्रह होकर के तो उसका कैसा परिणाम मिलता है, lagnesh का तृतीय भाव में जाना कोई भी ग्रह होकर के कैसा परिणाम देता है, इस पे मैंने एक सीरीज बनाई है, उसका अलग playlist बना हुआ है, आप उसे जाकर के देख सकते हैं। उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज चर्चा करेंगे कि lagnesh अगर जन्म कुंडली के चौथे भाव में बैठेंगे, चाहे वो कोई भी ग्रह आपकी कुंडली का lagnesh होता है, अगर चौथे भाव में बैठा है तो उसका कैसा परिणाम मिलेगा, आज के कार्यक्रम में यही जानेंगे। एक एक करके सभी ग्रहों के बारे में बात होगी। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम, कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। कार्यक्रम के आरंभ में शिव पुराण के महात्म अध्याय के 50वें श्लोक पर हमारी यात्रा है। शिव पुराण के महात्म अध्याय के 50वें श्लोक में सूत जी ने सौनक जी से बात कही कि ये ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों देवताओं के लिए प्राणों से भी प्रिय है और ये सर्वथा पूजनीय भी है, इसलिए इसका श्रवण नित्य प्रतिदिन करना चाहिए। आइए विषय पे लेके आता हूं। यहां आज जो चर्चा होगी उसमें ग्रंथ में lagnesh का चौथे भाव में बैठने का प्रतिफल निश्चित रूप से सभी लग्न और सभी ग्रहों के मामले में चौथे भाव में बैठने का फल राजयोगों की भांति परिणाम करने वाला होता है। अगर lagnesh कोई भी ग्रह बनते हो, अगर जैसे ही उनका संबंध चौथे भाव से बन जाता है तो निश्चित रूप से वो बड़े अच्छे परिणाम देने वाले हो जाते हैं, जिसका सार्वभौमिक रूप से परिणाम भवन, भूमि, वाहन, माता, पिता, परिवार, दाम्पत्य, संतान, सुख और ऐसो आराम की वस्तुओं को प्राप्त करते हुए जातक के जीवन में देखने को मिलता है। ये पहली बात है, चाहे lagnesh आपकी कुंडली का कोई भी ग्रह हो। पर इसमें दो सूत्र और भी अलग से लागू होते हैं जो मैं आपको बताऊंगा, जिसमें lagnesh अगर वृश्चिक राशि के अधिपति मंगल चौथे भाव में बैठे हों, क्लियर है? अगर मान लीजिए आपकी कुंडली में मंगल lagnesh हैं और वृश्चिक राशि के अधिपति हैं, मतलब लग्न में अगर वृश्चिक राशि बनी है और अगर मंगल चौथे भाव में अकेले बैठेंगे तो आपको घर का सुख देर से देंगे। आप भवन भूमि वाहन का सुख बहुत बढ़िया प्राप्त तो करेंगे, पर उसमें विलंब होता है या कई बार कोर्ट केस कचहरी के मामले में भी व्यक्ति को पड़ना पड़ता है। इतना ही नहीं, कई बार व्यक्ति को अनिद्रा की शिकायत होती है, कई बार उसको कफ जनित, पित्त जनित, वात जनित समस्याएं, विशेषतया चौथा भाव हृदय का होता है, वो वहां से हृदयस्थ रोगों को देने वाले भी होते हैं। यह सिर्फ बात मंगल पे लागू होगी। अगर lagnesh वृश्चिक राशि के अधिपति होकर के मंगल चौथे भाव में बैठेंगे तो घर में कलह का वातावरण मचाएंगे, क्योंकि नैसर्गिक रूप से वहां पे मंगल की नीच राशि बनी होती है। और मैंने ये कार्यक्रम में बात कही थी, किसी कुंडली विश्लेषण में भी बात कही थी कि lagnesh मंगल अगर lagnesh होकर के चौथे भाव में बैठते हैं तो आपको घर से दूर रखना चाहते हैं, वो नहीं चाहते हैं कि आप घर के पास रहें, वो चाहते हैं कि आप अपने कुल देवता की उपासना करें, वो चाहते हैं कि आप अपने कुल देवता को दीपदान करें, वो चाहते हैं कि आप अमावस्या को निश्चित रूप से ब्राह्मणों की पूजा और उनकी सेवा करें, और वो चाहते हैं कि आप घर से बाहर निकलते समय अपने पूर्वजों को और अपने पितरों के निमित्त दीप जला करके ही बाहर निकला करें, क्योंकि चौथा भाव मंगल अगर बैठेंगे तो मैंने याद करिए कल के भी कार्यक्रम में यह बात कही थी कि मंगल देव भूदैव के अंतर्गत आते हैं। भूदैव का अर्थ होता है हमारे घर में हमारे जो भूदेवता हैं, जिन्हें हम vastudevta के नाम से जानते हैं, उनकी पूजा अगर व्यक्ति नहीं करेगा, जिस व्यक्ति की कुंडली में मंगलदेव कमजोर होंगे तो उसको भवन का सुख, वो जहां पे भी रहता है उसमें वास्तु दोषों की उपस्थिति अनिवार्य रूप से देखने को मिल जाती है, जो उसके जीवन को और उसकी आमदनी को प्रभावित करता है। यहां रोक करके आपको एक बात और बता दूं, अगर आपके घर में आमदनी आ नहीं रही है या आमदनी से ज्यादा खर्च हो रहा है, या फिर घर में प्रायः मानसिक तनाव जैसा माहौल बना हुआ है, या घर में आसपास के लोगों से झगड़े फसाद वगैरह या बेमनस्व होता है, झगड़ा होता है, मनमुटाव चल रहा है अपने पड़ोसियों से, तो निश्चित रूप से आपको अपनी कुंडली में अपने मंगल देव को देखना चाहिए। इतना ही नहीं, अपने घर के पूजा स्थान को बदलने की भी आवश्यकता हो सकती है। विशेषतया पूजा घर ईशान कोण में होना चाहिए, पूरब और उत्तर के कोण पे। ये एक अलग बात है। अब बात करते हैं मूल बिंदु पे, विषय पे लेके आता हूं कि अगर आपकी कुंडली में lagnesh चाहे कोई भी हो चतुर्थ में बैठेगा, बहुत अच्छा, मुक्तकंठ शास्त्रों ने यहां भी इसकी बड़ी प्रशंसा की है। अगर lagnesh सूर्य होकर के चौथे भाव में बैठेंगे तो ध्यान से समझिएगा इसको बहुत ही स्थिरता से कि लग्न जो है वो पूरब दिशा है।
दशम स्थान जो है वो दक्षिण दिशा है और सप्तम स्थान जो है वो पश्चिम दिशा है। उतना ही नहीं, जन्म कुंडली का चौथा भाव उत्तर दिशा का द्योतक होता है, वहां से हम उत्तर दिशा का विचार करते हैं। और जन्म कुंडली में उत्तर दिशा में सूर्य उतने बलवान नहीं होते, इस वजह से वो कई बार जब lagnesh होकर के चौथे भाव में बैठेंगे तो आपको अपने घर से वो भी दूर रखना चाहते हैं, सरकारी संपत्ति का लाभ देना चाहते हैं, पैतृक संपत्ति का फायदा होता है। व्यक्ति बहुत सारी चीजें इकट्ठा करने वाला होता है, जैसे घर में साधन संसाधन का बड़ा ही साधन संपन्न होता है। साधना संपन्न है कि नहीं है ये अलग बात है, पर जिस व्यक्ति की कुंडली में lagnesh सूर्य होकर के चतुर्थ भाव में बैठेंगे तो वो व्यक्ति साधन संपन्न होता है, मतलब ऐसो आराम से जीवन जीना चाहता है, लाभदायक वस्तुओं को इकट्ठा करता है और काफी ही ज्यादा इकट्ठा करने पर उसका ध्यान होता भी है। पर उसके घर में बाहर से देखने पे बड़ा सुंदर लगेगा, मतलब बाहर से देखने पे उसको आप जब महसूस करेंगे तो बाहर से देखने पे लगेगा कि इसके घर में कोई भी कलह नहीं है, लेकिन जैसे जैसे आप उसके नजदीक जाएंगे, उस व्यक्ति के घर के निकट जाएंगे, आपको उसके घर के कलह का वातावरण आपको प्रभावित करता है और परेशान भी करता है। इतना ही नहीं, तब आपको पता चलता है कि नहीं नहीं, इसके घर में कलह है, पर वस्तुतः इसका प्रताप इतना है कि वो उसको बाहर प्रकट नहीं कर रहा है। मतलब कहने का है कि यहां व्यक्ति के मन में वैमनस्व भी जागृत होता है, यहां व्यक्ति के मन में कपट भी जागृत होता है, जागृत होता है। और इतना ही नहीं, कई बार वो बहुत ज्यादा अनिद्रा के प्रभाव से भी प्रभावित रहता है, मतलब घर में कलह का वातावरण देते हैं। ये सूर्य की बात है। ये बात मैंने कही कि lagnesh अगर आपकी कुंडली में सूर्य बनते हैं और जा करके जन्म कुंडली में चौथे भाव में बैठेंगे, वहां से वो चतुर्थ स्थान से बैठ करके दशम स्थान को देखते हैं, इस वजह से पिता का भी भरपूर सुख व्यक्ति को मिलता है। पिता का सुख मिलने का अर्थ आप यूं समझ सकते हैं कि पैतृक संपत्ति का लाभ हो, सरकार का लाभ हो, आपको आपके बड़े भाइयों का लाभ मिलता है। यहां से बड़ों का भी विचार, हालांकि सुख भाव है, लेकिन फिर भी यहां से पिता का तुल्य या पिता स्वयं, अगर पिता नहीं है तो पिता के तुल्य जितने लोग हैं जो आपके बड़े हैं, उन लोगों का भी सुख आपको मिलता है, बॉस का भी संबंध आपके साथ अच्छा बना रहता है। यह तो सूर्य की बात रही। नैसर्गिक रूप से अगर lagnesh आपकी कुंडली में चंद्रमा जाकर के चतुर्थ भाव में बैठे हैं, अब याद रखिए वो कर्क लग्न की कुंडली होगी, मतलब lagnesh अगर चंद्रमा होंगे तो वहां पे कर्क लग्न की कुंडली बनेगी। और इस स्थिति में अगर lagnesh चंद्रमा जाकर के चौथे भाव में बैठेंगे तो सबसे पहले तो व्यक्ति को बड़ा ही शांत विचार वाला बनाएंगे, बुद्धिमत्ता से युक्त उसकी बुद्धि होती है। लेकिन यहां पे चंद्रमा के चतुर्थ भाव में बैठने का एक परिणाम होगा कि वहां व्यक्ति थोड़ा कामुक होता है, और सिर्फ वो कामुक नहीं होता, वो स्वयं भी बड़ा सुंदर होता है, मतलब उसकी सुंदरता देखते ही बनती है। अगर जातक हो जाए तो भी सुंदर है, जातिका हो जाए तो सुंदरता की परिचायक तो वैसे ही है। तो इस आधार पे अगर लग्नेश चंद्रमा होकर के चौथे भाव में बैठेंगे तो व्यक्ति को सुंदर और कामुक बनाएंगे। लेकिन इसके साथ साथ मैंने जो धन वाली बात कही है, पैतृक संपत्ति की बात कही है, आ, संतान की बात की कही है, आ, पिता पुत्र के संबंधों की बात कही है, इमोशन की बात की है, जो ये सारी चीजें उसको मिलेंगी। लेकिन उसके अतिरिक्त चंद्रमा अगर यहां बैठेंगे तो ये दो चीजें और भी जुड़ जाएंगी। अब बात करेंगे कि अगर लग्नेश मंगल हो मेष राशि के, अगर मान लीजिए मेष लग्न की कुंडली है और लग्नेश अगर चतुर्थ भाव में बैठेंगे तो याद करिए वो नीच के हो जाएंगे। अब ऐसी अवस्था में व्यक्ति को निद्रा का भय सताएगा, वो अनिद्रा से युक्त रहेगा, शरीर में ऑक्सीजन की कमी होती है, कई बार उसका श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र अगर जातिका है तो फिर रक्त की कमजोरी और रक्त में गड़बड़ी होती है। इतना ही नहीं, कई बार उसको आ, मानसिक अव्यवस्था का शिकार भी होते देखा जाता है और कई बार उसका घर पे मन बिल्कुल भी नहीं लगता, घर में कलह का वातावरण भी बन करके रहता ही रहता है। इसको आप अगर ठीक करना चाहते हैं तो जितना जल्दी हो सके अपने कुल देवता को शांत करिए, अपने कुल देवता के निमित्त अमावस्या को दान करिए, सूर्य को अर्घ देना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। इतना ही नहीं, दीप दान निश्चित रूप से करना ही होता है। शनिवार को पीपल के वृक्ष की परिक्रमा और वहां पे जाकर के दीपक अवश्य जलाना चाहिए। जितना ज्यादा हो सके अपने पितरों को पूजित करना चाहिए और उनके निमित्त उनको हमेशा ही आराधित करते रहना चाहिए। ये बात मैंने मेष लग्न के कुंडली के लिए मंगल के चतुर्थ भाव के बारे में बात कही। अगर यही बात सामान्यतः अब और भी नजदीक से समझते हैं, अगर मान लीजिए मंगल आपकी कुंडली में लग्नेश होते हैं लेकिन मेष राशि लग्न में नहीं बनी है, वृश्चिक राशि बनी है, तो ऐसी अवस्था में व्यक्ति के घर में कलह का वातावरण थोड़ा ज्यादा बढ़ेगा। ऐसी अवस्था में जो उसका भवन भूमि वाहन का सुख है, जो उसके चौपाया वाहन का सुख है, जो उसके घर में साधनों का सुख है, वो थोड़ा देर से, थोड़े विलंब से मिलने के योग बनेंगे। अब यहां पे पैतृक संपत्ति का सुख थोड़ा कम हो जाए, हो सकता है कि व्यक्ति को मेंटेन करने में थोड़ी दिक्कत हो। मतलब वृश्चिक लग्न के लोगों में अगर लग्नेश मंगल चौथे भाव में बैठेंगे तो साधन संपन्न देर से व्यक्ति बनता है। ये मंगल तक की बात रही। अब बात करते हैं कि लग्नेश अगर जन्म कुंडली में बुध बनते हों, चाहे वो मिथुन लग्न के हों चाहे वो कन्या लग्न के हों, अगर लग्नेश जन्म कुंडली में बुध बन करके चौथे भाव में बैठेंगे तो व्यक्ति को कुशाग्र बनाएंगे, व्यक्ति को बुद्धिमान बनाएंगे। लेकिन यहां पर भी व्यक्ति के श्वसन तंत्र से संबंधित समस्या हो सकती है, क्योंकि वहां भी बुध की नैसर्गिक रूप से शत्रु की राशि बनी होती है और बुध देव चंद्रमा की राशि में उतने खुश और प्रसन्न नहीं होते हैं।
इसी वजह के कारण बुध देव का lagnesh होकर के चतुर्थ भाव में बैठने का परिणाम कई बार व्यक्ति के घर परिवार में कलह का वातावरण और कई बार व्यक्ति लालची प्रवृत्ति का हो जाता है, या कई बार अगर कन्या लग्न का होगा चतुर्थ में बुध बैठेंगे तो लालच ज्यादा हो, लेकिन बुध अगर मिथुन लग्न के lagnesh होकर के चतुर्थ भाव में बैठेंगे तो लालच थोड़ा कम होता है। फिर वो अपने बल पे सब कुछ इकट्ठा करना चाहता है, उसको किसी के द्वारा दी गई चीजों पे विश्वास उतना ज्यादा नहीं होता है। मतलब बुध का lagnesh होकर के चतुर्थ भाव में बैठना कमजोर नहीं है। कुछ हद तक स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम को परेशान और उसे प्रभावित करने का बीड़ा उठा लेते हैं। अब बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति। तो बुध के बारे में मैंने जो चर्चा करी वो आप लोगों को तो समझ में आ गया होगा कि बुध घर में कलह देते हैं, स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं देते हैं और कई बार वहां पे भी व्यक्ति के मन मस्तिष्क को उद्विग्न करने का काम करते हैं। हालांकि व्यक्ति की कुशाग्रता और धन वगैरह की समस्या नहीं होती है। अब बात करेंगे कि देवगुरु बृहस्पति अगर lagnesh होकर के चतुर्थ भाव में बैठते हैं तो ये निश्चित रूप से व्यक्ति को बहुत अच्छे भोजन को करने वाला बना देते हैं। बड़ा ही व्यक्ति सुंदर और मधुर भोजन को ग्रहण करने वाला होता है। इतना ही नहीं, उसके पास संपत्ति बड़ी अच्छी इकट्ठी होती है क्योंकि सुख के कारक हैं, सुख भाव में बैठे हैं। और अगर गुरु lagnesh होकर के चतुर्थ भाव में बैठेंगे तो ये राजयोगों की भांति परिणाम करने वाला एकमात्र ऐसी स्थिति होगी जो व्यक्ति को सर्वमान्य बना देते हैं। उसका मन, उसका चित्त, उसके जीवन की जो समरसता है वो बड़ी ही अच्छी होती है, वो श्रेष्ठ होता है, गतिमान होता है, विकासशील होता है, अवरुद्ध उसकी गति नहीं होती, श्रेष्ठ लोगों के संपर्क में रहने वाला होता है, सामाजिक होता है, आसपास के लोगों में मैत्री उसकी बड़ी प्रगाढ़ होती है, सबका सुख अपना व्यय कंट्रोल करे, अपना करियर बिल्कुल ही गतिमान रखता है। मतलब यहां भोजन का सुख बढ़िया मिलता है, वस्त्र, आवास, सुख साधन, दाम्पत्य, पति पत्नी, संतान आदि हर चीज से देवगुरु बृहस्पति lagnesh होकर के चतुर्थ भाव में बैठ करके जातक को देने वाले हो जाते हैं। यहां किसी भी प्रकार की कोई चिंता की बात नहीं होती है। अगर शुक्र lagnesh होकर के जन्म कुंडली के चौथे भाव में बैठेंगे तो ये अखंड राजयोग बनेगा। जहां अगर शुक्र जन्म कुंडली के lagnesh होकर के चौथे भाव में बैठेंगे तो संपत्ति, भूमि, भवन, वाहन, चौपाया सुख, व्यक्ति छत्र चंवर की भांति छत्र चंवर लेकर के पैदा होता है। अपनी संतति के लिए इतना धन इकट्ठा कर देता है कि वो बैठ करके कई पीढ़ी तक उसकी पुस्त खाती है। शुक्र निश्चित रूप से अतिरिक्त धन देते हैं और पद देते हैं, प्रतिष्ठा देते हैं, अनुभव देते हैं, ग्रंथ को समझने वाला बना देते हैं, दानी बना देते हैं, थोड़े घमंडी भी बना सकते हैं। लेकिन शुक्र का चाहे वृषभ लग्न की बात हो, चाहे तुला लग्न की बात हो, lagnesh होकर के जब जन्म कुंडली के चौथे भाव में बैठेंगे तो यकीनन शुक्रदेव बड़े ही महान राजयोगों के कारक हो जाते हैं और तुरंत ही व्यक्ति को आसानी से सब कुछ देने वाला ग्रह ये हो जाता है। अब शनि की बात करेंगे। अगर आपकी कुंडली में लग्नेश शनि है और अगर मकर लग्न की कुंडली बनी है तो संपत्ति वगैरह मिलती है थोड़े विलंब से, थोड़ी देर से चीजें मिलती हैं, लेकिन कुंभ लग्न की कुंडली बनेगी तो वहां वो अच्छे परिणाम देते हुए देखे जाते हैं। सबसे बढ़िया तो वो दशम स्थान को देखेंगे तो नौकरी देते हैं, राजनीतिक सुख देते हैं, राजा से पद प्राप्ति होती है, पुरस्कार मिलता है, समाज में व्यक्ति प्रतिष्ठित होता है, न्याय करने वाला होता है, मोटा मोटा काम करने वाला होता है, गंभीर पैसा कमाने वाला होता है। इतना ही नहीं, वो आयु से भी भरपूर होता है। मतलब अगर बात करें तो लग्नेश का सिर्फ मंगल और बुध का चतुर्थ भाव में बैठना थोड़े बहुत नेगेटिव सेंस में लेके जाता है। बाकी सूर्य, चंद्रमा, गुरु, शुक्र और शनि किसी भी अवस्था में लग्नेश होकर के चौथे भाव में बैठते हैं तो खराब नहीं होते, बड़े ही उत्कृष्ट और अच्छे परिणाम इनको मिल जाते हैं। ये एक बात और भी जो समझनी है, आपकी कुंडली में महत्वपूर्ण चार ग्रह होने चाहिए। वार का अधिपति वारेस, लग्न का अधिपति लग्नेश, उसके बाद योग कारक ग्रह और साथ में सूर्य और चंद्रमा। अगर चंद्रमा आपकी कुंडली में नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह बने हैं, क्षीण चंद्रमा नहीं है, शुभ ग्रह से युक्त हैं, शुभ ग्रह से दृष्ट हैं, तो निश्चित रूप से आपकी कुंडली में लग्नेश चाहे कोई भी ग्रह होकर के चौथे भाव में बैठेगा तो निश्चित रूप से उसका परिणाम बड़ा ही ज्यादा लाभकारी सिद्ध होता है। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।